हेलो एवरीवन तो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है आप लोगों के लिए कि जीएसटी का जो फाइनल रिजल्ट है जीएसटी मतलब जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर उसका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है। ये एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था सारे ही एसएससी एस्पायरेंट्स के लिए, चाहे वो किसी भी एग्ज़ाम के हों सीएचएसएल के हों स्टेनो के हों सीजीएल के हों। क्यों इंपॉर्टेंट था उसकी बात करेंगे और आपका इस एग्ज़ाम से क्या लेना देना है, इन सब चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अपने जितने भी एग्ज़ाम चल रहे हैं एसएससी सीजीएल का हो गया, चाहे अपना स्टेनो का हो गया, ये सारे 2022 के ही एग्ज़ाम हैं ईयर के। और 2020 का जो जीएसटी जो है वो फर्स्ट एग्ज़ाम है जिसका फाइनल रिजल्ट आया है, ठीक है। अब फाइनल रिजल्ट आया है, उसमें क्या नई बात है, सबका आता है। लेकिन जो नया प्रोसेस है, जो न्यू प्रोसेस है आपका प्रेफरेंस फॉर्म भरने का ऑनलाइन, तो उसके थ्रू ये पहला एग्ज़ाम है जिसके बाद इसका फाइनल रिजल्ट आया है, ठीक है। अब यहाँ से हमको क्या नतीजे देखने को मिलते हैं कि इससे क्या चीज़ें हमें समझ में आती हैं कि आ, क्या चेंजेस हुए हैं। तो आप इतना समझ लीजिए, एसएससी इतना फास्ट हो गया है, इतना फास्ट हो गया है जितना आपने भी कभी उससे एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, ठीक है। अब कैसे वो मैं बताता हूँ। जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था और सॉरी प्रेफरेंस फॉर्म भरने की जो डेट थी वो 23 से स्टार्ट थी, ठीक है। 23 से स्टार्ट थी वो। और उसके बाद अभी कुछ दिन पहले, मैंने एग्जैक्टली नहीं याद है लेकिन दो चार दिन पहले की बात है, एक दिन का एक्सटेंशन दिया गया था इन लोगों को कि अगर कोई मिस हो गया है अपना प्रेफरेंस फॉर्म भरने से या नहीं भर पाया है समाओ तो वो भर सकता है, ठीक है, ये कहा गया था। अभी विद इन वन वीक, मतलब अभी देखा जाए तो एक वीक भी नहीं हुआ है और आपका जो फाइनल रिजल्ट था वो डिक्लेयर कर दिया गया है। तो आप स्पीड में डिफरेंस देखिए कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है पहले की स्पीड में और अब की स्पीड में। अब जितने भी बाकी एस्पिरेंट हैं, चाहे वो सीजीएल के हों, चाहे स्टेनो के हों, चाहे सीएचएसएल के हों, एक चीज़ तो तय है कि आपका जो लास्ट टायर होता था आपके एग्ज़ाम का, उससे जो फाइनल का आपकी जो यात्रा होती थी वो अब थोड़ी सी कम दर्दनाक होगी उनके लिए जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाता और उनके लिए जिनका हो जाएगा बहुत सुखद होगी, ठीक है। तो वो टाइम आपका बहुत कम वेस्ट होगा, आप जो भी होगा। और मुझे ऐसी आशा है कि अगर बात करें अपने एग्ज़ाम की, जैसे स्टेनो की अगर बात करें तो आपका फिफ्टींथ और सिक्सटीन फेब को जो ये आपका स्किल टेस्ट होने जा रहा है, एग्जैक्ट डेट क्या रहेगी, क्या आसपास डेट रहेगी, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, क्योंकि ऐसी अभी कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं और ऐसी कोई बात भी मैं आपको जो भी बताता हूँ ऑथेंटिसिटी के साथ ही बताना चाहता हूँ, ऐसे कुछ भी हवा में नहीं बताना चाहता। लेकिन इस रिजल्ट से जो मुझे समझ में आता है वो ये आता है कि मुझे लगता है कि आपका जो फाइनल रिजल्ट है वो ट्वेंटी से थर्टी थर्टीएथ अप्रैल के बीच में आपका फाइनल रिजल्ट आपके पास मोस्ट प्रॉबली होगा ही होगा। इतना मुझे समझ में आता है इस रिजल्ट से। ये कोई इन्फॉर्मेशन के बेस पे नहीं बोल रहा हूँ, ये मैं बोल रहा हूँ इस रिजल्ट के बेसिस पे, ठीक है।
तो बहुत ज़्यादा फास्ट प्रोसेस है। अब बात करते हैं अपने स्किल टेस्ट के बारे में। तो अभी भी सी आर और एस आर दो ऐसे रीज़न हैं जिनका स्टेटस आउट नहीं हुआ है। अभी क्या बातें चल रही हैं कि स्टेटस आउट नहीं हुआ है, इस वजह से आपका जो स्किल टेस्ट है वो कैंसिल हो जाएगा, पोस्टपोन हो जाएगा। अभी पोस्टपोन हो जाएगा। कुछ लोग ऐसे डाउट में हैं कि सी आर ने नहीं निकाला है और सबसे ज़्यादा बच्चे हैं, कुछ प्रॉब्लम हो गई है, इस वजह से नहीं आ पा रहा है, तो पोस्टपोन हो जाएगा। I don't think कि ऐसी चीज़ें होती हैं कि बाकी सारे रीजन ने स्टेटस आउट कर दिया है और सी आर ने नहीं किया है। देखिए, ऑल इंडिया लेवल एग्ज़ाम है, एक दिन में एग्ज़ाम होना है, ये नहीं होता है। सी आर रीज़न वो हमेशा से लेट रहा है, तो कोई नई बात नहीं है, एस आर भी दे देगा। और आज मुझे उम्मीद थी पूरी कि आज आपका जो स्टेटस है वो आउट हो जाएगा, बट नहीं हुआ है, तो वी हैव टू वेट, और कोई चांसेस चारा ही नहीं है हम लोगों के पास, तो वेट करना पड़ेगा। लेकिन ये बिल्कुल मत सोचिए कि आपका जो स्किल टेस्ट है वो आपका आगे बढ़ जाएगा, नहीं पॉसिबल है। होगा आपका स्किल टाइम पर ही होगा, और अपनी तैयारी को बिल्कुल सही तरीके से चालू रखिए। मैं एक वीडियो इसके बाद में लाऊंगा अभी कि लास्ट के डेज में क्या करना है क्या नहीं करना है। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम पे चैनल को भी ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पर सारी पीडीएफ वगैरह अपडेट मैं डाल दूँगा, ठीक है। तो उसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। नोटिफिकेशन बेल अभी आप नहीं ऑन करेंगे क्योंकि कोई ज़रूरत भी नहीं है ऐसी, और उससे आपकी पढ़ाई में भी डिस्टर्बेंसेस हो सकते हैं। तो चैनल को अभी सिर्फ सब्सक्राइब कर लेंगे और वहाँ पे नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं करेंगे, ठीक है। Thank you so much.